जय हिंद, आप सभी का मेरे डिफेंस चैनल पे स्वागत है। तो मेरे पिछले वीडियो में एक व्यूअर ने पूछा था कि भारतीय नौसेना के लिए जो Tedbf फाइटर जेट को डेवलप किया जा रहा है, उसी के बेस के ऊपर ही भारतीय वायुसेना के लिए orca फाइटर जेट को डेवलप किया जाए, जिसकी वजह से भारत का पैसा भारत में ही रहे और भारत को किसी अन्य देश के ऊपर फाइटर जेट के लिए डिपेंडेंट भी न रहना पड़े। तो इसी के बारे में ही हम डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। तो अगर आप मेरे डिफेंस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखेगा। और उसके अलावा अगर आपको मेरा डिफेंस के रिलेटेड कंटेंट अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। और आपको डिफेंस के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप अपना क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेगा, जिसका आंसर मैं अपने आने वाले वीडियो में दे दूंगा। तो आज की डिफेंस अपडेट वीडियो को शुरू करते हैं। अभी फिलहाल आप भारतीय वायुसेना को देखोगे तो उनमें आपको मेनली तीन तरह की कैटेगरी देखने को मिलेगी, एक लाइट कैटेगरी, दूसरी मीडियम कैटेगरी और तीसरी है हैवी वेट कैटेगरी। तो आपको लाइट कैटेगरी में तेजस जैसे फाइटर जेट देखने को मिलेंगे और इसके अलावा हैवी कैटेगरी में सुखोई थर्टी एम के जैसे फाइटर जेट आपको देखने को मिलेंगे। पर जो भी फिलहाल मीडियम वेट कैटेगरी है उसमें रफाल, इसके अलावा मिराज टू थाउजेंड और स्पेक्टेड जगुआर जैसे फाइटर जेट देखने को मिलते हैं। पर अभी फिलहाल जो मिराज टू थाउजेंड और जो स्पेक्टेड जगुआर है वो आने वाले टाइम में रिटायरमेंट होने वाले हैं, जिसकी वजह से अभी फिलहाल भारतीय वायुसेना को मीडियम वेट कैटेगरी के फाइटर जेट की ज़रूरत है। आप बात करें तो भारत तेजस मार्क टू के स्वरूप में भी एक मीडियम वेट कैटेगरी के फाइटर जेट को डेवलप कर रहा है। पर अभी फिलहाल भारतीय वायुसेना को ट्विन इंजन वाला मीडियम वेट कैटेगरी का फाइटर जेट की ज़रूरत है, जिसकी वजह से Mrfa टेंडर को निकाला भी गया है। पर Mrfa टेंडर अपने टाइमलाइन के हिसाब से पंद्रह साल डिले चला है और उसके अलावा अगर अभी इस साल भी Mrfa डील फाइनल होती है तो आने वाले दस साल तो लग जाएंगे उस फाइटर जेट को पूरी तरह से डिलीवर होने में। तो इसी वजह से कई डिफेंस एक्सपर्ट यह राय देते हैं कि भारत को अपने स्वदेशी तौर पे Tedbf का एक एयरफोर्स वाला वेरिएंट डेवलप करना चाहिए, जिसकी वजह से भारत का पैसा भारत में भी रहेगा। उसके अलावा सबसे बड़ा एडवांटेज तो यह मिलेगा कि भारत को फाइटर जेट के मामले में अन्य देश के ऊपर जो डिपेंडेंसी है वह भी कम रहेगी, क्योंकि जिस देश के पास से हम फाइटर जेट को लेते हैं तो उस देश के साथ हम पंद्रह से बीस साल तक कोई भी रिलेशनशिप ख़राब नहीं कर सकते हैं। नहीं तो वो क्या करेगा, उस फाइटर जेट के स्पेयर पार्ट की सप्लाई रोक देगा, जिसकी वजह से एक तरह से उस फाइटर जेट को हमको ग्राउंडेड करना पड़ सकता है। इसी चीज़ के चलते हुए कई एक्सपर्ट अपनी राय में यह कहते हैं कि भारत को Tedbf का एयरफोर्स वाला वेरिएंट डेवलप करना चाहिए। भले ही इस फाइटर जेट को डेवलप करने में थोड़ा बहुत टाइम लग जाएगा, पर भारत का पैसा और भारत की जो टेक्नोलॉजी है वो भारत के हाथ में ही सेफ रहेगी। तो होप आपको मेरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।